आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि 69,000 सहायक शिक्षक भर्ती मामले में स्टे आज जो हट गया है, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक भर्ती चालू रखने की मिली अनुमति। ये जो आज दोपहर में जजमेंट आया है, हाई कोर्ट की डबल बेंच ने दिया है, उसका ऑर्डर अपलोड हो गया है। आपको ऑर्डर मैं दिखाता हूँ, आप इसमें ऑर्डर देख सकते हैं कि जो ऑर्डर अपलोड हुआ है वो ये ऑर्डर है। यानी ये जो आज स्पेशल अपील थी एक सौ चौवन ऑफ 2020 का, तो ये ऑर्डर अपलोड कर दिया गया है। और इस ऑर्डर को पढ़ने के बाद जो भी चीज़ें हैं वो निष्कर्ष सामने निकल के आता है। आप देख सकते हैं कि पूरा ऑर्डर यहाँ पर है। आप एक एक चीज़ इसमें से आसानी से स्लो करके या बार बार इसको रिपीट करके इस ऑर्डर को पूर्णतया पढ़ सकते हैं। आप आसानी से यहाँ पर एक एक चीज़ इसको देख सकते हैं। ये कंप्लीट ऑर्डर है बारह छः दो हज़ार बीस का। यहाँ Rishabh Mishra and others versus state of UP and others के लिए जो है कनेक्ट जो पिटिशन दायर की गई थी, जो स्पेशल अपील थी, उसका ये ऑर्डर है, आज की डेट में आया है। आप इसके कुछ मुख्य बिंदु हैं वो आप देख सकते हैं कि 69,000 shikshak Bharti High court ने आज दूसरी बार दी यूपी सरकार को बड़ी राहत। परिषदीय प्राथमिक स्कूलों में 69,000 सहायक अध्यापक भर्ती मामले में हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच ने सरकार को राहत देते हुए एकल पीठ ने 3 जून के आदेश पर रोक लगा दी। इस प्रकार सरकार को इस भर्ती में कोर्ट से दूसरी बड़ी राहत मिली है। इससे पहले 6 मई को सरकार को उस वक्त राहत मिली थी जब साठ पैंसठ प्रतिशत के आदेश को हाई कोर्ट ने बहाल कर दिया था। ये जो खबरें हैं वो मुख्य खबरें हैं इसकी। आप इस ऑर्डर का पढ़ने के बाद एनालिसिस कर सकते हैं। 6 जनवरी 2019 को आयोजित लिखित परीक्षा के ठीक एक दिन बाद सरकार ने कट ऑफ साठ पैंसठ प्रतिशत का आदेश 7 जनवरी 2019 को जारी कर दिया था। इसके खिलाफ 11 जनवरी 2019 को कुछ अभ्यर्थी ने हाईकोर्ट में याचिका दी, जिस पर हाईकोर्ट की सिंगल बेंच ने 40-45 प्रतिशत कट ऑफ पर भर्ती करने का आदेश दिया था। इस आदेश के खिलाफ सरकार ने 22 मई 2019 को हाईकोर्ट लखनऊ की डबल बेंच में अपील की, जिस पर 6 मई 2020 को हाई कोर्ट ने सरकार को राहत देते हुए सिंगल बेंच के आदेश को खारिज कर दिया और साठ पैंसठ प्रतिशत कट ऑफ पर तीन महीने में भर्ती का आदेश दे दिया था। इसी के बाद परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय ने संशोधित उत्तर कुंजी जारी करते हुए 12 मई को परिणाम घोषित किया। इसी संशोधित उत्तरमाला के प्रश्नों को कुछ अभ्यर्थियों ने चुनौती दी, जिस पर हाई कोर्ट की सिंगल बेंच ने सारी प्रक्रिया पर रोक लगाते हुए, ये प्रक्रिया पर जो रोक लगी थी उस दिन काउंसलिंग चल रही थी, उस दिन रोक लगाते हुए यूजीसी ने एक्सपर्ट पैनल से आपत्तियों का निस्तारण करने का आदेश 3 जून को दिया था। इसी आदेश के खिलाफ सरकार डबल बेंच में गई थी, जहां आज यानी शुक्रवार, शुक्रवार जहां शुक्रवार को सरकार को राहत मिली है। यानी ये पूरी खबर है, आप स्टार्टिंग से लेके जब से विज्ञापन आया, परीक्षा हुई, पूरा का पूरा एनालिसिस ये है। इस तरीके से पूरी की पूरी प्रक्रिया जो है फाइनलाइज हुई है अभी तक। अब जो हाई कोर्ट से राहत मिली है सरकार को, इसमें और एक चीज़ आ रही है निकल के कि शिक्षा मित्रों की जो सीट्स हैं थर्टी सेवन थाउजेंड, उनको रिजर्व कहने करने की बात कही गई है, जिसके हिसाब से थर्टी टू थाउजेंड सीट करीब बचती हैं, जिस पर काउंसलिंग कराने की बात कही जा रही है। अब जैसा भी होगा वो सरकार अपना निर्णय लेगी, बाकी चीज़ें अफवाहों से बचें, दूर रहें, सरकार के आदेशों का इंतज़ार करें कि सरकार क्या निर्णय लेती है। बाकी कोर्ट ने जो कहा है उस पर सरकार का फैसला आना है, सरकार जैसा कहे उसी पर बाकी चीज़ें कही जा सकती हैं। इसलिए अफवाहों से दूर रहें और सटीक जानकारी रखें, अफवाहें ना फैलाएं, ना अफवाहों पर ध्यान दें। इसी के साथ धन्यवाद। सटीक खबर के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और सबसे पहले वीडियो पाने के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। इसी के साथ धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।